चानक्या कारण चन्द्र गुप्त्म और एक कुशल शासक बने थे चानक्या की बातें आज भी लोगों के बीच प्रासंगिक है कहा जाता है कि चानक्या की कुछ बातों को ध्यान में रकर परेशानियों से बज़ा जा सकता है हर व्यक्ति के जीवन में मुश्किल समय या संकट आता है बुरे वक्त से बाहर निकलनी के लिए चानक्य ने नीती शास्त्र में तीन बातों का जिक्र किया है कहते हैं कि इन बातों को अपना कर कोई भी व्यक्ति संकट की घड़ी को आसानी से काट सकता है फूलल सतोप चानक्य कहते हैं कि जीवन में जब भी मुश्किल समय आये तो खुद को परिशान ना होने दें विचलित दिमाग कभी सही फैसले नहीं ले पाता है इसलिए धैर्ये रखें और अपने परिवार वकरीबियों को एक जुट करके रखें चानक्य कहते हैं कि अगर व्यक्ती धैर्ये से काम लेता है तो वेह मुश्किल से मुश्किल वक्त आसानी से पार कर लेता है 2. नीती शास्त्र के अनुसार मुश्किल वक्त में खुद को नेगेटिविटी का शिकार ना होने दें कितनी भी मुश्किल क्यों ने हो मन में कभी भी ये ख्याल ना लाएं कि अकेला व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता है और जिटेव रहकर स्थिती को समझें और उसका हल निकालने की कोशिश करें तीन, चाड़क्य कहते हैं कि मुश्किल समय में जल्दबाजी में फैसला न लें जल्दबाजी में कई बार आप स्थितियों को समझ नहीं पाते हैं जिसके कारण गलत फैसले ले लेते हैं इसलिए समस्या को अच्छे से समझें और उसके बाद उसके निवरंड के बारे में सोचें समस्या को रन्नीती के साथ हल करने का प्रयाज करें